जय गुरुदेव। अभी आचार्य भगवान ने आपको मैं और मेरा, यानी मैं आत्मा हूँ और जितना मेरा मेरा है उसका अलग कराया। मैं यानी या अहंकार, ध्यान दो, आवश्यक करके जाकर अहंकार वाले मैं को फ्रैक्चर किया हमने।
बच्चों को बोलो
अहंकार वाले मैं में शरीर और आत्मा दोनों एक है। अब उनके दो भेद किए, मैं यानी मैं शुद्ध आत्मा और ऊपर के आकार को अलग कर दिया। तो अहंकार में अहम यानी मैं, मैं आत्मा, आकार किसका है? आकार किसका है? शरीर का है। तो शरीर अलग है और आत्मा अलग है। मैं निराकार हूँ और आकार शरीर का है। इस आकार के साथ जितना भी संबंध जुड़ा है वो सारा भिन्न है। ये ज्ञान से समझना है। किससे समझना है? ज्ञान से समझना है। और उसके प्रति जो अटैचमेंट है, उसके जो आसक्ति है, उस आसक्ति को तोड़ना है। त्याग किसका करना है? वस्तु का त्याग नहीं करना है। उसके प्रति मेरेपन का भाव है, आसक्ति का है, उसका त्याग करना है। मैं एक दृष्टांत हर क्लास में देता हूँ, उसको समझाएंगे तो आपको ये ध्यान समझ में आ जाएगा। मैं आत्मा हूँ और जितना मेरा मेरा है वो पर है, पर है वो छूटने वाला है, वो छूटे उसके पहले मैं छोड़ दूँ, वो छूटे उसके पहले मैं ज्ञान से उसको छोड़ दूँ, ताकि कभी भी छूटे तो मुझे कष्ट ना हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल पालेचा जी ने एक शोरूम बनाया है ना, येवला में, येरवड़ा में।
बच्चों बैठ जाओ थोड़ी देर के लिए।
बच्चे सभी नहीं जाएंगे, जिनको अति आवश्यक कार्य वही जाएंगे, बाकी वापस तुरंत आके बैठ जाएंगे। आ, एक शोरूम बनाया और यहाँ से जा रहे हैं और वहाँ पे शोरूम के बाहर कुछ आ, लड़के उसके ऊपर पत्थर मार रहे हैं। तो जैसे ही पालेचा जी को उसको देखते ही मन में क्या आएगा, एक्शन करेंगे, रिएक्शन करेंगे, जो भी उसके लिए ज़रूरी होगा वो करेंगे ताकि वो बच्चे वहाँ से दूर जाए। अब थोड़े दिनों के बाद पालेचा जी को उसको बहुत अच्छा भाव मिल गया और उन्होंने विजयकांत कोठारी को वो शोरूम बेच दिया। अब विजयकांत जी कोठारी को शोरूम बेच दिया, नाम पे हो गया, रजिस्ट्री हो गई। अब पालेचा जी थोड़े दिनों के बाद यहाँ से प्रवचन सुन के जा रहे हैं, वही बच्चे उस शोरूम के सामने पत्थर मार रहे हैं। अब पालेचा जी कैसे निकल जाएंगे? अब उनके अंदर में कुछ भी नहीं होता। क्यों? क्या किसका त्याग हुआ? शोरूम वही है, पालेचा जी भी वही है, बच्चे भी वही है। कौन बदला? मेरेपन का भाव बदला कि ये शोरूम किसका है? मेरा है। जो मेरेपन का भाव है उसका त्याग करना है। या व्यक्ति, वस्तु, स्थान का त्याग करना इतना महत्व का नहीं है। महत्व का किसका है? मेरेपन का भाव, यानी अटैचमेंट, मैं ये हूँ, मेरा ये है, मेरा ये है। अब वो मेरे वाला तो बदलेगा, छूटेगा, वो छूटे उस समय आपको तकलीफ ना हो, उसके लिए पहले से ही ज्ञान से क्या कर देना, सारे संसार का त्याग, मैं आत्मा अकेला हूँ। मोह कर्म को तोड़ने का बहुत सरल तरीका है कि मेरा मेरा जितना है पर को अलग कर दीजिए और आप आत्मा अपने स्वभाव में रहिए।
समझ में आ गया सबको? स्व यानी आत्मा, पर यानी आत्मा को छोड़ के शरीर से जुड़ा सारा संसार। स्व यानी जीव, अजीव शरीर और शरीर से जुड़ा सारा संसार अजीव, जीव और अजीव का भेद, ये साधना भेद विज्ञान की थी। समझ में आई क्लियर? अब आपको एक महत्वपूर्ण प्रयोग कराएंगे कि जिसके अंतर्गत आपने अभी तक शरीर और आत्मा एक करके जितनी भी गलतियां की इस भव में, पर भव में, अनंत जन्मों में, क्रोध किया, अहंकार किया, कषाय किया, किसी के साथ कुछ गलतियां की, खुद के जीवन में की, दूसरों के साथ की, इस भव में की, पिछले जन्मों की, उसको साथ में लेके जाना है कि उसको डिलीट करना है? उसको डिलीट करने का एक मेडिटेशन बहुत अच्छा है जो अभी आपको होने वाला है, उसका हम कहते हैं आलोचना। लोचन यानी देखना, विशेष रूप से अपनी आत्मा की साक्षी से देख करके उसको डिलीट करना, उसको तस्मिच्छामि दुक्कड़म देना और अपने स्वभाव में स्थित होना, इस भव के नहीं अनेक जन्मों के। इसके पहले आलोचना शुरू हो, उसके पहले हम्म, सब आ जाएंगे, अभी दो मिनट में सब आएंगे, इतनी देर से बैठे ना बच्चे, जो भी बाहर गए बच्चे वापस आ जाएं, ताकि आपको एक बहुत महत्वपूर्ण चार आसन सिखाने वाला हूँ। सीखना है आपको? उसमें आप जीवन भर यंग रहोगे, बुढ़ापा कभी आएगा नहीं आपको। यंग रहना चाहते हो आप लोग? ऊपर कुर्सी वाले यंग रहना चाहते हो? चार आसन सीख लीजिए, पीछे आगे आप paras चैनल पे जितने भी देख रहे हैं, माइक वाला माइक खड़ा कर दे जरा। अपने स्थान पर आप सभी खड़े हो जाइए। चार चक्र है आपके शरीर में, वो चार चक्र अगर आप जिंदगी भर ठीक रखोगे तो कभी भी आप बूढ़े नहीं होंगे। चार चक्र में पहला है आपका ग्रीवा चक्र, गर्दन, दूसरा है आपका भुजा चक्र, तीसरा है आपका कटी चक्र, कमर, और चौथा है आपके घुटने, पाँव। ठीक है, चारों चक्र के लिए।